बिस्मिल्ला रह्मान रहीम असलाम लेकम वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल तो आज मैं आप लोगों से कद्दू के रायते की रैस्पी शेयर करूंगी जो के बहुत ही मज़े का बनता है तो यहां पर मैंने दो अदद कद्दू लिये हैं जिनको मैंने चील के अच्छे से दो लिया था तो अब हम इनकी कटिंग कर लेते हैं इनको हम चार हिसों में डिवाइड करेंगे और इसके बाद हम इसको कद्दू करश कर लेंगे और यहां पर मैंने एक ग्रेटर लिया है और इसके साथ हम कद्दू को करश कर लेंगे यह मोटे वाली साइड है इस से हमने इसकोПрश कर लिया है और यहां पे मैंने एक पैन लिया है और जो हमने कुद्दू क्रश किया था वो सारा हम इस पैन में डाल देंगे वीडियो को आपने एंट तक देखना है इसकी披़ आपने बिलकुल नहीं करना तो यहां पे हमने सारा कद्दू इसमें डाल लिया है तो अब हम इसमें पानी डाल देंगे तो पानी इसमें मैंने एक गिलास डाला है और पानी डालके फिर हम इसको उपर से कवर कर देंगे तकरीबन 5-7 मिनट के लिए गर्मियों में कद्दू का राइता बनाया जाए तो ये बहुत ही मज़े का लगता है और इसकी तासीर भी ठंडी होती है तो यहां पर पांच से साथ मिनट हो चुके हैं तो ये देखिए हमारा कद्दू अच्छे से बौाइल हो गया है तो अब हम इसको चान लेंगे तो ये देखिए कद्दू का पानी हमने निकाल दिया है अब हम इसको साइड पे रखते हैं तो यहां पर मैंने एक अदर्द बाउल लिया है और इसमें मैं दही डालूँगी तो ये बड़े चार चमच मैंने दही के लिए है तो ये दही माशालला देखिए कितने मज़े का बना है तो इन्शालला मैं आप लोगों से इसकी भी रैस्पी बहुत यंदी शेयर करूँगी अब हम इस दही को अच्छे से फैंट लेंगे इसी दुरान अगर आप चैनल पे नए हैं तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकान भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताके हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके तो अब यहां पर मैं इसमें हाफ टी स्पून नमक डाल दूँगी तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो नमक हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है तो अब मैं इसमें एक बड़े साइज का कटा हुआ टमाटर डाल दूँगी इसकी मैंने चोटी-चोटी सी कटिंग कर ली थी इसके बाद मैं इसमें कटे हुए खीरे डाल दूँगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें तो यहां पे मैंने खीरे डाल दिये हैं तो अब हम इसमें कदू डाल देंगे जिसको हमने बॉाइल किया था तो यह मैंने कदू इसमें डाल दिया है अब यहां पे मैं इसमें एक मिडियम साइज का कटा हुआ प्याज डाल दूँगी राइता प्याज के बगएर नामकमल है तो यह प्याज से तो बहुत ही मज़े का लगता है अब यहां पर मैं इसमें कूटी हुई सबस मिर्च डाल दूँगी तो यह मैंने थोड़ी सी इसमें कूटी हुई सबस मिर्च डाली है तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं वन फोर्थ टी स्पून मैंने इसमें पीसी हुई काली मिर्च डाली है अब हम इन सब चीजों को इस चमच के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे तो इसमें अब हमने कोई भी मसाला एड़ नहीं करना तो ये माशालला हमारा राइता बहुत ही मज़े का बना है तो यहां पे हमने हर चीज अच्छे से मिक्स कर ली है तो ये देखिए माशाला हमारा राइता देखने में किते मज़े का लग रहा है तो ये खाने में भी उतना ही टेस्टी है तो आप भी जरूर ट्राइ कीजिएगा दौाओं में याद रखिएगा अल्ला हाफीज